हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Suraj Singh और आज मैं आप लोगों को बहुत ही खास चीज़ बताने वाला हूं। दोस्तों, अक्सर हमारा फ़ोन hang लगता है करने, जिसका कारण एक कैचेस है। दोस्तों, एक कैचेस एक ऐसी वायरस है जो हमारे फ़ोन के ऐप के ज़रिए हमारे फ़ोन को डैमेज कर देता है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप लोग को यही बताने वाला हूं कि इस कैचेस को हम कैसे क्लीन करेंगे, वो भी बिना किसी ऐप के। तो दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं कि कैसे हम उस कैचेस को रिमूव करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हमें देखना है हमारे एंड्रॉयड फ़ोन में सबसे ज़्यादा यूजेज वाले ऐप कौन से हैं। तो दोस्तों, चलिए हम शुरू करते हैं। मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूं बायजूस ऐप। तो दोस्तों, बायजूस से ही हम शुरू करते हैं। हमें बायजूस पे क्लिक किए रहना है। बायजूस एक यहाँ पे ऐप आप लोग को दिख रहा होगा, उस पर हमें क्लिक किए रहना है। उसके बाद ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। दोस्तों, ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करना है। स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, 35.8 एम बी इसमें कैचेस भरा है। उसके बाद हमें क्लीन कैचेस पे कर देना है क्लिक। क्लीन हो चुका है, यहाँ पे जीरो भी दिखा रहा है। उसके बाद हमें इस ऐप से बाहर आना है। इस ऐप से बाहर आने के बाद दोस्तों हमें दूसरी ऐप देखना है जो हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हो अपने Mobile फ़ोन में। तो दोस्तों, बिटमैट मेरा दूसरा ऐप है जो मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। बिटमैट पे भी वही प्रोसेस चलेगा, ऐप इन्फो पे क्लिक करके उसके बाद हमें स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए 148 एम बी कैचेस इसमें भरे हैं, इसे हमें क्लीन करना है। दोस्तों, क्लीन करने के बाद हमें फिर से ऐसे ही करके अपने दूसरे सबसे ज़्यादा यूजेस वाले ऐप पे क्लिक करेंगे। तीसरा सबसे ज़्यादा यूजेस वाले ऐप का नाम है जीमेल। दोस्तों, जीमेल का भी लगभग लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। जीमेल, जीमेल पे हमें क्लिक किए रहना है। फिर से ऐप इन्फो पे क्लिक करके सेम प्रोसेस करना है। दोस्तों, इस प्रोसेस से बहुत ज़्यादा हमें लाभ मिलेगा, जिसके ज़रिए हम अपने एंड्रॉयड फ़ोन को एकदम क्लीन रख सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही करके आप सारे ऐप को ऐप इन्फो पे क्लिक करके उसके कैचेस को आप क्लीन कर दीजिएगा। इसे क्लीन करने के बाद आपका Mobile एकदम फास्ट वर्क करेगा, एकदम बेहतर वर्क करेगा। दोस्तों, ये यूट्यूब पे कहीं अवेलेबल नहीं है, मैंने खुद से ऐसा अनुभव करके आप लोग को बता रहा हूँ। तो यदि ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।